जय श्री राम, जय हनुमान, जय बागेश्वर धाम। दोस्तों, पूज्य गुरु जी द्वारा बताया गया है बहुत ही अचूक उपाय। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे, आपको एक तेज पत्ते के ऊपर यह नंबर लिखकर जला देना है। इस छोटे से उपाय को करने से आपके जीवन में निर्धनता और गरीबी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी और हमेशा आपके घर में धान की वर्षा होती रहेगी। तो जो लोग कहते हैं कि हमें हमारे जीवन में धन नहीं मिलता है, हमारा काम नहीं चलता है, हमारे घर को नज़र लग गई है, घर के लोगों को नज़र लग गई है, उन्हें तो विशेष करते हुए पत्ते का उपाय ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि तेज पत्ते के जितने भी उपाय होते हैं यह आपके जीवन से निर्धनता को बहुत तेज़ी के साथ दूर करने का काम करते हैं। साथ ही साथ आपको हम बता दें, तेज पत्ता ना आपके जीवन से निर्धनता और गरीबों को दूर करता है, बल्कि बहुत तेजी के साथ आपके घर में धन को खींच कर लेकर आता है और आपके जीवन से फिर हमेशा के लिए गरीबी और निर्धनता को दूर कर देता है। बहुत बार लाख कोशिश करने के बाद भी व्यक्ति अपने जीवन में आगे नहीं बढ़ पाता है, धन को प्राप्त नहीं कर पाता है और धन सहानी बहुत ज़्यादा बहुत सारे घरों में देखने को मिलते हैं। बहुत से लोग कहते हैं कि हमारा पैसा दवाई में जा रहा है, दुर्घटनाओं में जा रहा है, कुछ ना कुछ घर में ऐसा होता रहता है कि पैसे की बर्बादी लगी रहती है और धन कहीं से कहीं तक काम इकट्ठा नहीं कर पाते हैं। और छोटे-छोटे तो क्या हमारी बहुत छोटी-छोटी ज़रूर का कोई पूरा नहीं कर पाते हैं। छोटे बड़े सपने को दूर हमारे घर के दैनिक आवश्यकता है जो है उन्हें भी पूरा करने में बहुत कष्ट और दुख हमें खेलना पड़ता है, क्योंकि जब वहां व्यक्ति के पास पैसा ही नहीं होगा तो व्यक्ति अपने घर में कैसे खर्च चलाएगा। अब देखिए, कभी-कभी तो लोगों को दूसरे लोगों से पैसा तक उधार लेना पड़ता है। तो जो लोग बहुत ज़्यादा धन को डोट लेकर परेशान है उन्हें भी तेज पत्ते के उपाय ज़रूर करनी चाहिए। तो पूज्य गुरु जी ने अपनी कथा में उपाय बताए हैं और आप अपने जीवन में एक बार इन उपाय को करके देखें, आपके जीवन के निर्धनता और गरीबी ज़रूर दूर होगी अगर पूरी सच्ची श्रद्धा के साथ आप इस उपाय को कर लेते हैं। अब बात करेंगे कि इन उपाय को किस दिन करना है, तो किसी भी दिन आप इन उपायों को कर सकते हैं। सबसे पहले उपाय की बात कर लेते हैं जो कि नज़र दोष को डोट दूर करने के लिए। देखिए, घर में अगर किसी व्यक्ति को नज़र लग जाए, घर में व्यापार को नज़र लग जाए, आपकी दुकान को नज़र लग जाए, आपका काम को नज़र लग जाए, नौकरी को नज़र लग जाए, तो अच्छा खासा घर भी बर्बाद हो जाता है। नज़र दोष का काम ऐसा होता है कि अच्छे अच्छे घर जो होते हैं वह भी निर्धनता में डूब जाते हैं। व्यक्ति अपने जीवन में पूरी तरह से परेशान रहने लगता है जब उसके घर को, उसके पैसे को अगर घर के किसी व्यक्ति को नज़र लग जाती है तो देखी नज़र दोष जब तक आप दूर नहीं करेंगे कुछ भी आप अपने जीवन में कर लेना, कितनी भी उपाय कर लेना, आपका कोई भी उपाय काम नहीं आने वाला है। जो लोग नज़र दोस्त को जानते हैं, जिनको पता है, वह हमेशा इस इसको दूर करने के लिए उपाय करते रहते हैं। और बहुत सारे लोग तो ऐसे भी हैं जो नज़र दोष को जानते नहीं हैं, जिन्हें पता नहीं है, लेकिन वह नहीं समझ पाते हैं कि उनके जीवन में दुख क्यों बढ़ रहे हैं, कष्ट क्यों बढ़ रहे हैं, घर में इतना क्लेश क्यों बढ़ रहा है। तो नज़र दोष सीधे सीधे आपके जीवन को प्रभावित करता है, आपके जीवन में दुखों को बढ़ाने का काम करता है। नज़र दोस्त और नज़र दोष को अगर जल्दी से जल्दी आपको दूर करना है, अपने घर से नेगेटिव एनर्जी को अगर दूर करना है तो हमेशा तेज पत्ते के उपाय आप ज़रूर किया करें। तो देखिए तेज पत्ता जो कि आपके किचन में ही रखा होगा या कोई साधारण नहीं है, यह आपके जीवन में बहुत बड़े बड़े दुख और कासन को दूर कर देगा अगर इससे जुड़े उपाय अपने कर लिए। अब देखिए तेज पत्ता हर रसोई घर में होता नहीं है और इससे जुड़े उपाय आपको किसी भी दिन करने हेतु इसे सरल उपाय आपको मिलेगा नहीं। अब बात कर लेते हैं जो पहले उपाय है आपको कैसे करना है। तो देखिए आपके यहाँ पर सात तेज पत्ते लेने हैं, यानी जो तेज पत्ता होता है उसमें से कितने पत्ते लेंगे आप दिन लेना सात, एक भी टूटा हुआ ना हो, खंडित ना हो। एक चम्मच आपको लेना है नमक। अब आपके घर में जो भी व्यक्ति बहुत दुखी है, जिसके पास पैसा नहीं आ रहा है, मेहनत कर रहा है दिन रात लेकिन पैसा नहीं कमा पा रहा है, जीवन में सफलता नहीं मिल रही है, नौकरी नहीं मिल रही है, नौकरी में प्रमोशन नहीं मिल रहा है, या कोई ऐसे व्यक्ति आपके घर में है जो व्यापारी है, बिजनेस को आगे बढ़ता है, दुकान पर ग्राहक बढ़ाना चाहता है लेकिन नहीं बढ़ रहे हैं, बिजनेस आगे नहीं बढ़ रहा है, तो आपको क्या करना है, उसे व्यक्ति के ऊपर से सात तेज पत्ते और एक चुटकी नमक जो आपने लिया है, एक चम्मच ले, एक चुटकी नमक ले ले। अब आपको सातों तेज पत्ते नमक के साथ उसे व्यक्ति के सर से ऊपर से सात बार उतरना है। कितनी बार? सात बार उतरना है। सात बार उतरेंगे और उतरने के बाद आपको क्या करना है, किसी भी समस्या स्थान पर ले जाकर इसे फेंक देना है और मुड़कर वापस आपको नहीं देखना है, अपने घर पर आ जाना है। तो इस उपाय को आप किसी भी दिन कर सकते हैं, किसी भी टाइम कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको यह उपाय सुबह करना है, शाम करना है, किसी भी टाइम इस उपाय को आप कर ले। कितनी भी बड़ा नज़र दोस्त क्यों ना हो, चाहे घर को लगा हो, घर के व्यक्ति को डोट लगा हो, काम को लगा हो, हर प्रकार का नज़र दोष आपके जीवन से, आपके घर से, आपके घर के व्यक्ति के जीवन से दूर हो जाता है। जब साथ तेज पत्ते का उपाय आप इस तरह से कर लेते हैं, बहुत ही अचूक उपाय है। आप इस उपाय को डोट करके देखें, आप खुद देखेंगे कि जो व्यक्ति अपने जीवन में आगे नहीं बढ़ रहा था, नौकरी नहीं मिल रही थी, नौकरी में प्रमोशन नहीं मिल रहा था, उसे व्यक्ति को बहुत जल्दी अपने जीवन में सफलता मिलेगी जब आप इस उपाय को करेंगे। क्योंकि अगर नज़र दोष होगी उसके दूर होते ही आपका काम बनने लगेगा। इतना ज़्यादा चमत्कारी होता है या तेज पत्ते का टोटका। और यह उपाय पूज्य गुरु जी ने अपनी कथा में बताया है और ज़रूर से इस उपाय को आप करके देखें, आपके जीवन में रातों रात चमत्कार होगा। तो यह पहला उपाय है। अब जल्दी से बात कर लेते हैं दूसरे उपाय की, जो कि आपको तेज पत्ते से ही करना है। अब बात करेंगे जो दूसरा उपाय है, किन लोगों को करना है और इसका लाभ क्या है। तो देखिए, बहुत सारे लोग क्या करते हैं और होता भी है, कम से कम 90% लोग ऐसे हैं जी उनके जीवन में फिजूल खर्ची बहुत तेजी से होती है, जिनका पैसा बर्बाद बहुत होता है। मतलब पैसा तो घर में आता है, तिजोरी में भी आता है, पर्स में भी आता है, लेकिन रुकता नहीं है। ना तो तिजोरी में रुकता है, ना पर्स में रुकता है और ना ही घर में रुकता है। तो देखिए, बहुत ज़्यादा अगर आप परेशान हैं इस चीज़ को लेकर, किसी अपने जीवन से फिजूल खर्ची को कम करें, आपका पैसा बर्बाद ना हो, दवाइयाँ में न जाए, दुर्घटनाओं में न जाए और आप अपना धन बढ़ा पाए। क्योंकि धन बढ़ता आज के टाइम में बहुत मुश्किल है, क्योंकि धन तो व्यक्ति काम आता है लेकिन उसका सारा पैसा जो है वह खर्च हो जाता है उसकी ज़रूरत में ना। तो अगर आप अपने धन को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको तेज पत्ते का यह उपाय शुक्रवार के दिन करना है। किसी भी शुक्रवार के दिन इस उपाय को आप कर लेना। करना क्या है, आपको एक तेज पत्ता लेना है, ठीक है। अब उसे तेज पत्ते को आपको शुक्रवार के दिन शाम के समय में जब आप अपने घर में पूजा करेंगे, माता लक्ष्मी की मूर्ति या प्रतिमा के सामने रख देना है। एक उद्देश्य की का दीपक जलाए, देसी घी का दीपक जलाकर माँ लक्ष्मी से प्रार्थना करें कि यह माँ लक्ष्मी मेरे जीवन से निर्धनता और गरीबों को दूर करना और मेरे घर से तेजल खर्ची को दूर करना, मेरे जीवन से फिजूल खर्ची को दूर करना, मेरे घर में धान की बर्बादी बिल्कुल भी ना हो, ऐसा आशीर्वाद मुझे देना। तो तेजपत्ता ऐसे आपको रखना है, पूजा अर्चना करना है और आप किस तरह से चाय करना चाहते हैं वैसे आप कर ले। आपको फिर बाद में क्या करना है, थोड़ी देर बाद उठा ले, एक दो घंटे बाद उसे तेज पत्ते को आपको उठना है, उठा ले, एक दो घंटे बाद उसे तेज पत्ते को आपको उठना है। फिर अपने पर्स में पेट को आपको उठना है चुपचाप से। तो देखिए यह उपाय जब आप शुक्रवार के दिन करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके पास में कभी भी पैसे की कमी नहीं होगी। आपके पास जो पैसा आएगा वह आपके पास रुकेगा, कभी भी आपके घर में फिजूल खर्ची नहीं होगी, आपकी तिजोरी कभी ढंग से खाली नहीं होगी। जब इस उपाय को आप करेंगे शुक्रवार के दिन को देख बहुत सारे लोग हैं जो सोचेंगे कि इस पत्ते को आपको जब तक पर्स में रखना है, तो देखिए शुक्रवार के दिन आपको इस हफ्ते को बदलते रहना है जब तक आपके जीवन से निर्धनता और गरीबी दूर नहीं हो जाती है। अब जो पहले पत्ता अपने अपने पर्स में रखा है उसे उसे आप किसी प्यार के नीचे रख सकते हैं या फिर आप इसे बोलते हुए जल में प्रवाहित कर सकते हैं। अगर आपके घर के आसपास नदी है, तालाब है, स्वच्छ जल जहां पर हो वहां इसे आप डाल सकते हैं। तो बहुत ही उत्तम उपाय है। शुक्रवार के दिन यह उपाय आपको जरूर करना चाहिए अगर जीवन में निर्धनता और गरीबी का बहुत ज्यादा वास है। अब जल्दी से बात कर लेते हैं तीसरे उपाय के बारे में। एक तेज पत्ते के ऊपर आपको कौन सा अंक कौन सा नंबर लिखकर चला देना है और इस छोटे से उपाय को करने से कैसे आप अपने जीवन में वहां करोड़पति बन जाएंगे और आपके जीवन से निर्धनता हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। बस उपाय आपको पूरी सच्ची श्रद्धा के साथ करना है। कभी यह उपाय सफल होता है तो देखिए आपको एक तेज पत्ता लेना है, बिल्कुल साफ, कहीं से भी पंडित ना हो, कटा फटा ना हो, ठीक है। साथ ही साथ आपको एक दीपक लेना है। दीपक के अंदर आप सरसों का तेल डाल सकते हैं या फिर चमेली का तेल भी आप डाल सकते हैं। देसी घी इस दीपक के अंदर आपको नहीं डालना है, ठीक है ना। अब आपको क्या करना है, बूंदी के दो लड्डू लेने हैं और साथ ही आपको थोड़ा सा सिंदूर लेना है। तो घर के आसपास जहां भी हनुमान जी का मंदिर आपको दिखे वहां जाएं और हनुमान जी के मंदिर जाकर हनुमान जी के चरणों से जो उनके चरणों पर सिंदूर लगा होता है उनके चरणों का थोड़ा सा सिंदूर अपने घर पर आपको लेकर आना है। और यह उपाय आपको अपने घर के मंदिर में करें तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है। एक दीपक जो आपने तैयार किया है, चाहे सरसों के तेल का या अपने चमेली के तेल का दीपक तैयार कर है, वह आपको सबसे पहले जलाना है हनुमान जी के आगे। और एक मंत्र है जो आपको बोलना है। मंत्र क्या है? ओम श्री बागेश्वर आए, ओम श्री बागेश्वरी है। दीपक जलाना है और इसके बाद दो बूंदी लड्डू का भोग आपको संकट मोचन हनुमान जी को लगाना है। अब तो जो आपने एक तेज पत्ता दिया है उसे तेज पत्ते के ऊपर आपको सिंदूर से एक नंबर देखना है। नंबर कौन सा है? 117। ठीक है, 117 अंक लिखना है। और फिर आपको इस पत्ते को हनुमान जी की मूर्ति या प्रतिमा के सामने ही उसे समय जरा देना है। जिस समय आप अपने घर के मंदिर में बैठकर या उपाय कर रहे हैं तो देखिए जो पत्ता आप जलाएंगे उसके ऊपर आप एक कपूर रखें और फिर पेट को वहीं पर हनुमान जी के सामने आपको जला देना है। और फिर इसकी जो रख होगी उसका पहले आपको अपने मस्तक, अपने माथे पर तिलक लगाना है और बची हुई राख को आपको अपने घर के मुख्य द्वार पर पानी के साथ मिलकर छूट देना है, डाल देना है। और यह उपाय अगर आपने मंगलवार के दिन कर लिया तो आप अपने जीवन में इतना धन प्राप्त कर लेंगे कि धन संभालते संभालते तक जाएंगे और बिल्कुल आपके जीवन से निर्धनता और गरीबी दूर हो जाएगी हो जाएगी। तो कुछ गुरुजी द्वारा बताया गया इतना अचूक उपाय है जो व्यक्ति करता है उसके जीवन में हमेशा के लिए गरीबी दूर होती है। बस पूरी सच्ची श्रद्धा के साथ आपको यह उपाय करना है। तो बहुत अच्छे से उपाय आपको सोना जान और बताने का प्रयास किया है। हमेशा की तरह वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। आशा करते हैं कि जानकारी पसंद आई हो। फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।